दोस्तों, आज हम जिस मूवी का एक्सप्लेनेशन करने जा रहे हैं वो एक time travel कॉन्सेप्ट पे बेस्ड मूवी है। इस मूवी का नाम है बैक टू the future. इसमें टोटल 3 पार्ट्स है और आज हम पार्ट 1 का एक्सप्लेनेशन करेंगे। पार्ट 1 आई थी ईयर 1985 में और ये मूवी उस साल की हाईएस्ट अर्निंग मूवी भी बन चुकी थी। इसका IMDb rating है 8.5 आउट ऑफ 10। खैर, अगर हम time travel के कॉन्सेप्ट्स के बारे में बात करें तो डिफरेंट मूवी में हम different types of time travel की कॉन्सेप्ट को देख पाए हैं और इस मूवी में भी ऐसे ही दो तरह के कॉन्सेप्ट को दिखाया गया है। इनमें से एक है लीनियर या तो सिंपल time travel कॉन्सेप्ट। इस कॉन्सेप्ट के अनुसार अगर आप पास में जाकर कोई भी चेंजेस लाते हो तो आपका प्रेजेंट कम्प्लीटली चेंज हो जाता है। इस कॉन्सेप्ट को ज़्यादातर लाइट हार्टेड या तो कॉमेडी मूवीज़ में यूज़ किया जाता है और back to the future movie भी मेनली इस कॉन्सेप्ट पे ही बेस्ड है। दूसरा है सर्कुलर time travel कॉन्सेप्ट। इसको बूटस्ट्रैप पैराडॉक्स या तो प्रीडेस्टिनेशन पैराडॉक्स के नाम से भी जाना जाता है। इसके अनुसार पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर तीनों ही इंटरकनेक्टेड रहते हैं। आप पास्ट में जाकर कोई भी चेंजेस ला नहीं सकते और अगर आप ऐसा कुछ भी करते हो तो वो भी पहले से ही डिसाइडेड होता है, मतलब यहाँ पर डेस्टिनी प्री रिटर्न होता है। इस कॉन्सेप्ट के बारे में वीडियो के लास्ट में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, अब हम जानते हैं इस मूवी की स्टोरी के बारे में और वीडियो के लास्ट पे हम इस मूवी से रिलेटेड कुछ थ्योरीज के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं इस मूवी का एक्सप्लेनेशन। मूवी में मेन किरदार है मार्टी। मार्टी एक कॉलेज स्टूडेंट है और वो गिटार बजाना भी पसंद करता है। मार्टी का एक दोस्त होता है डॉक्टर एमिट ब्राउन, जो एक साइंटिस्ट है और मार्टी उसे डॉग नाम से बुलाता है। एक दिन मार्टी और उसकी गर्लफ्रेंड जेनिफर कॉलेज ख़त्म होने के बाद एक क्लॉक टावर के सामने बैठकर बात कर रहे होते हैं और उसी वक्त एक लेडी वहां पर आती है और कहती है कि 30 साल पहले मतलब 1955 में उस क्लॉक टावर पर बिजली गिरी थी और तब से ये बंद पड़ी है और इसे प्रिजर्व रखने के लिए वो लोग डोनेशंस ले रहे हैं। मार्टी उस लेडी को कुछ पैसा देता है और वो लेडी मार्टी को एक कागज़ देती है जिसमें क्लॉक टावर के बारे में कुछ लिखा हुआ था और वहाँ से चली जाती है। उसी वक्त जेनिफर की डैड उसे लेने आते हैं और जाने से पहले जेनिफर उस कागज़ में एक फ़ोन नंबर लिखती है क्योंकि वो आज अपने ग्रैंडमा के पास रहने जा रही है। उसके बाद मार्टी जब घर पहुंचता है तो वो अपने डैड जॉर्ज को एक आदमी से बात कर रहा पाता है। इस आदमी का नाम है बीफ और वो जॉर्ज का सुपरवाइज़र है। बीफ कॉलेज के टाइम से ही जॉर्ज को बुली करता था और आज भी वो जॉर्ज से रूड बिहेव करता है और जॉर्ज कुछ भी नहीं कहता। बीफ जाने के बाद मार्टी अपनी फैमिली के साथ डिनर करने बैठता है। यहाँ से हम जान पाते हैं कि मार्टी का एक भाई और एक बहन भी है और उसकी मॉम लॉरेन थोड़ी सी फैट और अल्कोहलिक भी है और इसके डैड जॉर्ज थोड़े से डल टाइप के हैं और ये एक मिडिल क्लास फैमिली है।
डिनर के टाइम पे लॉरेन मार्टी के डैड जॉर्ज से कैसे मिली थी उसके बारे में बताती है। लॉरेन कहती है कि उसकी डैड की कार ने अगर जॉर्ज को ठोकर नहीं मारी होती तो वो लोग कभी मिल ही नहीं पाते। उसके बाद दोनों प्रॉम नाइट पे गए थे और वहाँ पर जॉर्ज ने लॉरेन को किस किया था और उसी वक्त लॉरेन ने डिसाइड कर लिया था कि वो पूरी ज़िंदगी जॉर्ज के साथ बिताना चाहती है। उसके बाद देर रात को डॉग मार्टी को कॉल करता है और ट्विन पाइन्स मॉल नाम की जगह पर बुलाता है। साथ में एक वीडियो रिकॉर्डर भी लाने को कहता है। डॉग कहता है कि उसने एक टाइम मशीन बना लिया है और इसे टेस्ट करने के लिए वो अपने डॉग आइंस्टाइन को गाड़ी में बिठाकर फ्यूचर में भेज पाता है और उसे वापस भी ला पाता है। और ये सब मार्टी अपने वीडियो रिकॉर्डर से रिकॉर्ड करता है। डॉग मार्टी से कहता है कि ये मशीन बनाने में उसे 30 साल लग गए। 30 साल पहले 1955 में जब डॉग बाथरूम में फिसल कर गिर गया था और सर पर चोट लगी थी, तभी उसी वक्त उसके दिमाग में ख्याल आया था फ्लक्स कैपेसिटर नाम की एक डिवाइस के बारे में। इसके साथ उसे प्लूटोनियम की भी ज़रूरत पड़ी थी, जिसे उसने लीबिया वालों को फेक बॉम्ब बेचकर लाया था। हर बार time travel करने के टाइम पर एक बोतल प्लूटोनियम की ज़रूरत पड़ती है। डॉग मार्टी को ये सब बता ही रहा होता है, तभी उस जगह पर लीबिया वाले गैंग आते हैं और डॉग को शूट करके मार देते हैं। मार्टी किसी प्रकार भागकर उस कार में बैठ जाता है और कार को फुल स्पीड में चलाने लगता है। कार में किसी प्रकार डेस्टिनेशन टाइम 1955 सिलेक्ट हो जाता है और मार्टी पास में जा पहुंचता है। यहाँ पर यह भी दिखाया जाता है कि कार time travel तभी कर पाएगी जब उसकी स्पीड 88 किलोमीटर पर आवर होगी। खैर, अब मार्टी पास में जा पहुंचता है और एक्स्ट्रा प्लूटोनियम ना होने के कारण वो वहां पर फंस जाता है। वो अपने कार को छुपाकर डॉग को ढूंढने लगता है। तभी वो एक रेस्टोरेंट पहुंचता है और वहां पर वो अपने डैड जॉर्ज से मिलता है, जो बहुत ही यंग है और एक कॉलेज स्टूडेंट है। जॉर्ज मार्टी को पहचान नहीं पाता और वहां से अपने साइकिल लेकर जाने लगता है और मार्टी भी उनका पीछा करने लगता है। रास्ते में जॉर्ज को एक कार ठोकर मारने ही वाली होती है, तभी मार्टी जॉर्ज को बचा लेता है और वो खुद कार के सामने आ जाता है। मार्टी को बेहोश पाने के कारण कार ड्राइवर मार्टी को अपने घर ले जाता है। ये घर लॉरेन की थी, जो फ्यूचर में जाकर मार्टी की मॉम होती है। लॉरेन भी बहुत यंग है और वो भी जॉर्ज के साथ कॉलेज में पढ़ती है। दोस्तों, यहाँ पर मार्टी के इंटरफेरेंस के वजह से जॉर्ज और लॉरेन मिल नहीं पाते हैं और उन दोनों के बीच कोई केमिस्ट्री भी नहीं बनती, बल्कि अब लॉरेन मार्टी को पसंद करने लगती है। मार्टी बहुत ऑकवर्ड फील करता है और वहाँ से चला जाता है। उसके बाद मार्टी डॉग को ढूंढते उसके घर पहुँचता है और डॉग को सब कुछ एक्सप्लेन करता है। डॉग के लिए मार्टी एक स्ट्रेंजर होने के कारण डॉग्स की बातों को बिलीव नहीं करता।
तभी मार्टी डॉग से उस बाथरूम वाले इंसिडेंट के बारे में कहता है जहां से उसे फ्लक्स कैपेसिटर डिवाइस के बारे में मालूम चली थी। उसके बाद मार्टी डॉग को उस कार के पास ले जाता है और वीडियो रिकॉर्डर से रिकॉर्ड करी हुई सारी वीडियोस भी उसे दिखाता है और उसे फिर से फ्यूचर में जाने में मदद करने कहता है। डॉग कहता है कि 1955 में प्लूटोनियम मिलना इम्पॉसिबल है और प्लूटोनियम के बराबर पावर जनरेट करने की ताकत सिर्फ बिजली की कड़कने में है और किसी चीज़ में नहीं है। ये सुनने के बाद मार्टी अपने जेब से एक कागज़ निकलता है जिसे उस लेडी ने मार्टी को दी थी और जिसमें जेनिफर ने अपने फ़ोन नंबर लिखी थी। और उस कागज़ को पढ़ने के बाद दोनों जान पाते हैं कि उस दिन से एक सप्ताह बाद क्लॉक टावर पे बिजली गिरने वाली है। तभी डॉग कहता है कि अगर किसी तरह से उस बिजली को फ्लक्स कैपेसिटर तक पहुंचा सके तो काम बन जाएगा। उसके बाद दोनों की नज़र मार्टी की फैमिली फोटो पर पड़ती है और उसे देखकर दोनों जान पाते हैं कि मार्टी की इंटरफेरेंस की वजह से उसके भाई का एग्जिस्टेंस धीरे धीरे मिट जा रहा है और इसी तरह से उसकी बहन और मार्टी का भी एग्जिस्टेंस इस दुनिया से मिट जाएगा, क्योंकि मार्टी ने लॉरेन और जॉर्ज को मिलने से रोक दिया था उस कार के सामने आकर। डॉग कहता है कि अब किसी भी तरह से जॉर्ज और लॉरेन को फिर से मिलाना होगा ताकि वो दोनों अपने फर्स्ट डेट पर जाए और वहाँ पर किस करें। इसके बाद डॉग और मार्टी दोनों कॉलेज जाकर मार्टी के मॉम और डैड को मिलाने में लग जाते हैं। बीफ जो सबको बुली करता था, स्पेशली जॉर्ज को, वो लॉरेन को भी परेशान करता था। इसी दौरान बीफ और मार्टी के बीच हाथापाई भी होती है। इधर मार्टी की मॉम लॉरेन जॉर्ज को पसंद करने की बजाय मार्टी को ही पसंद करने लगती है और उसे ढूंढते हुए डॉग के घर जा पहुंचती है। लॉरेन कॉलेज में होने वाली प्रॉम नाइट पे मार्टी को अपने साथ जाने के लिए पूछता है और मार्टी भी हाँ कर देता है, क्योंकि मार्टी और जॉर्ज ने मिलकर एक प्लान बनाया था जिसमें मार्टी लॉरेन के साथ प्रॉम नाइट पे जाएगा और वहाँ पर लॉरेन के साथ बदतमीजी करेगा और तभी जॉर्ज आकर मार्टी को एक पंच मारकर लॉरेन का दिल जीत लेगा। इसी दौरान डॉग बिजली को कार तक कैसे लाएगा उसका इंतजाम करता है। मार्टी डॉग को फ्यूचर में होने वाली उस इंसिडेंट के बारे में बताना चाहता है जिसमें डॉग की मौत हो जाती है, लेकिन डॉग कहता है कि उसे फ्यूचर की कोई भी जानकारी नहीं जानना, क्योंकि ऐसा करने से डॉग भी मुसीबत में फंस सकता है। लेकिन मार्टी फिर भी उस इंसिडेंट के बारे में एक कागज पे लिखता है और डॉग के कोट पर रख देता है। जब डॉग को उस लेटर के बारे में मालूम चलता है तब वो गुस्सा होकर उसे फाड़ देता है। उसके बाद मार्टी और लॉरेन प्रॉम पे जाते हैं और एक कार पर बैठ रहे होते हैं। तब लॉरेन मार्टी को किस करती है, लेकिन लॉरेन कहती है कि उसे किस करने के बाद ऐसा लगा कि वो अपने भाई को किस कर रही है। लॉरेन इसका मतलब समझ नहीं पाती। तभी वहाँ पर प्लान के अनुसार जॉर्ज आने से पहले बीफ वहाँ पर आता है और बीफ के साथ ही मार्टी को पकड़ के एक कार की डिक्की पर लॉक कर देते हैं, लेकिन उसी पर कुछ म्यूजिशियंस उसको बाहर निकालने में लग जाते हैं। उधर बीफ लॉरेंस से बदतमीजी करने की कोशिश करता है, लेकिन वह जॉर्ज आ पहुंचता है और अपनी पूरी ताकत से बीफ को एक जोरदार पंच मारता है और बीफ बेहोश हो जाता है। इससे लॉरेन बहुत ही इम्प्रेस हो जाती है और दोनों प्रॉम पे जाते हैं। मार्टी को डिक्की से निकालने के दौरान उन म्यूजिशियंस में से एक का हाथ कट जाता है जो उस बैंड का लीड गिटारिस्ट था, और वो कहता है कि वो अब गिटार बजा नहीं सकता। तब मार्टी कहता है कि अगर म्यूजिक नहीं बजेगा तो जॉर्ज और लॉरेन डांस नहीं करेंगे, अगर डांस नहीं करेंगे तो किस भी नहीं होगा, और इसीलिए मार्टी खुद गिटार बजाने के लिए रेडी हो जाता है। फाइनली लॉरेन और जॉर्ज किस करते हैं और दोनों के बीच प्यार होता है। इसके बाद मार्टी जॉर्ज और लॉरेन से गुड बाय कहता है और उस क्लॉक टावर पर जाता है। मार्टी डॉग से भी गुड बाय कहता है और उस कार पर बैठ जाता है। मार्टी जब कार पे फ्यूचर की टाइम और डेट डालता है तब उसे ख्याल आता है कि अगर वो 10 मिनट पहले पहुंच जाए तो वो डॉग को लिबिया वालों से बचा सकता है, इसीलिए वो 10 मिनट पहले का टाइम सेट करता है और कार को 88 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे चलाने लगता है। थोड़ी देर में ही वो वहां से गायब हो जाता है और फ्यूचर में यानी कि अपने प्रेजेंट में पहुंच जाता है। लेकिन वो ट्विन पाइंस मॉल से कुछ दूर पर होता है। वो वहां से दौड़ते हुए उस जगह पर पहुंचता है, लेकिन तब तक डॉग को लिबिया वाले मार देते हैं और दूसरा मार्टी कार लेकर पास में चला जाता है। मार्टी डॉग के पास आकर रोने लगता है। तभी डॉग उठता है और अपने बुलेट प्रूफ जैकेट को मार्टी को दिखाता है। मार्टी हैरान होता है क्योंकि मार्टी डॉग को उस इंसिडेंट के बारे में बोल ही नहीं पाया था। तभी डॉग उस लेटर को दिखाता है जिसे उसने फाड़ दिया था। इसके बाद डॉग मार्टी को उसके घर ड्रॉप करता है और कहता है कि वो अब 30 साल फ्यूचर में यानी कि 2015 में जाने वाला है और वहाँ से गायब हो जाता है। मार्टी भी अपने रूम पे जाकर सो जाता है। सुबह मार्टी जब सोकर उठता है तब वो पाता है कि उसका घर काफ़ी बदल चुका है। उसके डैड जॉर्ज भी टोटली चेंज हो चुके हैं और वो एक बहुत ही फेमस राइटर भी बन चुके हैं। मॉम लॉरेन भी हेल्दी होती है। उसके भाई और बहन भी अब बिजनेस कर रहे हैं। बीफ जो हर वक्त जॉर्ज को बुली करता था वो अब जॉर्ज के घर कार पहुंचने का काम करता है। अब वो लोग बहुत ही अमीर हो चुके हैं और ये सब बदलाव आने के पीछे मेन रीजन है जॉर्ज। उस दिन जब जॉर्ज ने बीफ को पंच मारा था तब से उसका कॉन्फिडेंस बहुत ही बढ़ जाता है और इसीलिए वो इतनी सारी बदलाव ला पाता है। इसके बाद मार्टी उसकी गर्लफ्रेंड जेनिफर से मिलता है और कहता है कि उसने जेनिफर को बहुत मिस किया, लेकिन जेनिफर कहती है कि कल ही तो हम मिले थे। उसी वक्त डॉग वहां पर आता है और कहता है कि उससे और जेनिफर को इसी वक्त फ्यूचर में जाना होगा क्योंकि उनके बच्चों के कारण बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ चुकी है। ये कहकर तीनों फ्यूचर में यानी कि 2015 में चले जाते हैं और मूवी यहाँ पर ख़त्म हो जाती है।
तो चलिए अब कुछ थ्योरीज के बारे में बात करते हैं। time travel का फर्स्ट कॉन्सेप्ट जिसके बारे में मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था, उसे इस मूवी में बेहतरीन तरीके से दिखाया गया है। और ये हम जान पाते हैं जब मार्टी पास्ट में जाकर उनके डैड जॉर्ज का कॉन्फिडेंस बिल्ड करने में हेल्प करता है और जिसके कारण उसका प्रेजेंट टोटली चेंज हो जाता है, और इसे ही सिंपल या तो लीनियर time travel कहा जाता है। सेकेंड कॉन्सेप्ट है सर्कुलर time travel, जिसे बूटस्ट्रैप पैराडॉक्स या प्री डेस्टिनेशन पैराडॉक्स के नाम से भी जाना जाता है। इसका यूज़ एक सीन पे किया गया है जिसके बारे में मैंने अभी तक इस वीडियो में नहीं बताया है। तो वो सीन है जब मार्टी गिटार बजाकर उसके पेरेंट्स को मिलाने में सफल हो जाता है, तब म्यूजिशियंस उसको एक और सॉन्ग बजाने को कहते हैं। तब मार्टी उसके प्रेजेंट का एक फेमस सॉन्ग गाने लगता है और इस सॉन्ग को उन म्यूजिशियंस में से एक म्यूजिशियन उसके कजन चक को कॉल करके सुनाता है, जो बहुत दिनों से एक नई धुन की तलाश में था। और ये सॉन्ग ही बाद में जाकर फेमस हो जाता है जिसे मार्टी ने अपने प्रेजेंट में सुना था। तो यहाँ पर एक लूप क्रिएट हो जाता है क्योंकि मार्टी उस धुन को बजाने के कारण ही चक सुन पाता है और उस सॉन्ग से फेमस भी हो जाता है। और इस फेमस सॉन्ग को ही बाद में मार्टी सुनता है और पास में जाकर बजाता है। तो यहाँ पर हम ये कह नहीं सकते कि कौन सा इंसिडेंट पहले हुआ है और इसे ही बूटस्ट्रैप पैराडॉक्स कहा जाता है। लीनियर या सिंपल time travel कॉन्सेप्ट को ज़्यादातर लाइट हार्टेड या कॉमेडी मूवीज में दिखाया जाता है और इसका कारण है इस कॉन्सेप्ट में बहुत सारे फॉल्ट्स रह जाती है। मतलब पास में जाकर चेंजेस लाने से प्रेजेंट बहुत ह्यूज अमाउंट में चेंज होने की पॉसिबिलिटी बन जाती है। एग्जाम्पल के तौर पे जब मार्टी पास्ट में जाकर चेंजेस लाता है तो वो लोग रिच हो जाते हैं और रिच होने के कारण मार्टी का चाइल्डहुड भी अलग होगा, उसके दोस्त भी अलग हो सकते हैं क्योंकि वो डिफरेंट लाइफस्टाइल के कारण डिफरेंट डिसीजंस लेगा। मे बी वो जेनिफर से ना भी मिल पाए। इस तरह से बहुत सारे अलग डिसीजन से बाकी लोग भी इन्फ्लुएंस होंगे और उन लोगों से और लोग, और इसे कहा जाता है कॉज एंड इफेक्ट का कॉन्सेप्ट। और इस कॉज एंड इफेक्ट के कारण ही ये सिंपल time travel का कॉन्सेप्ट परफेक्ट नहीं होता और इसमें फॉल्स रह जाता है। अब जब मार्टी का लाइफस्टाइल पूरी तरह से चेंज हो चुका है तो इस पुराने मार्टी को उसके न्यू रिच लाइफस्टाइल के बारे में कुछ भी याद नहीं होगा। यानी कि इस रिच लाइफस्टाइल में उसने जो कुछ भी किया है, जैसे अपने अलग अलग कारों से अलग अलग जगह पर घूमने जाना, न्यू फ्रेंड्स के नाम, कॉलेज में उसका रोल नंबर, उन सब के बारे में उसे कुछ भी पता नहीं होगा। इस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड एक और बेहतरीन मूवी है जिसका नाम है मिराज। आप इस मूवी को देखकर भी इस कॉन्सेप्ट के बारे में अच्छे से समझ पाओगे। तो दोस्तों, कैसी लगी आप लोगों को इस मूवी का एक्सप्लेनेशन कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इसी तरह के मूवी एक्सप्लेनेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thanks for watching.